प्रॉब्लम होने वाली है या प्रॉब्लम हो रही है एट द मोमेंट अभी। फ़र्स्ट एक पॉइंट बता दूँ कि हमारा जो न्यू प्लेटफॉर्म जो आया ओबीएस जो हम लोग लॉगिंग करते हैं, और बहुत ध्यान से सुने जितने भी लोग हैं, चाहे वो हमारा जूम पे हो या यूट्यूब में हो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज जो भी लोग हमारा लॉगिंग कर रहे हैं ओ फाउंडर डॉट नेट से, और उसके बाद जब उनको वो पोर्टल देखने को मिल रहा है, जब रजिस्ट्रेशन का जब वहाँ पे क्लिक कर रहे हैं न्यू ओ मेल पे तो ऑलमोस्ट अभी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लोगों को वो ओ फाउंडर डॉट नेट में वो नहीं दिखेगा। फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा लोगों को वो नहीं दिखेगा। ठीक है? ये नोटिस करवा दूँ कि लास्ट ऐश ने एक रिमाइंडर दिया था, आपकी एक्टिविटी आपको वहाँ तक लेके जाएगी। आप कितना लॉगिंग करते हैं, कितना एक्टिव थे अपने अकाउंट को लॉगिंग करके या जो भी चीज़ें आप कर रहे थे ऑन पैसिव के अंदर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो कैजुअली लोग सोच रहे थे कि मैं अपडेट यूट्यूब से या किसी और थ्रू पे कॉलिंग करके ले लेता हूँ या मुझे ओ फाउंडर डॉट नेट को लॉगिंग नहीं करना पड़ता है या कुछ ऐसा इंफॉर्मेशन तो अभी उन्हीं लोगों को वो चीज़ नहीं दिख रहा है, ज़्यादातर लोगों को वहाँ पे वो चीज़ नहीं दिख रहा है फर्स्ट। और ये नहीं दिखने का मतलब ऐसा नहीं है कि आप लोगों को नहीं आ रहा है, अदर्स को आ रहा है, अदर्स देख रहे हैं तो ओ ओ मेल पे जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन भी कर रहे हैं और रजिस्ट्रेशन करने के बाद वहाँ पे अपना आईडी क्रिएट करके फिर वो लॉगिंग भी करके वो सारे चीज़ों को अपडेट देख रहे हैं। दैट मीन्स कि वो वहाँ पे जिस भी आ, मेल से वो रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन करने के बाद वहाँ पे अपना ओ नेट में अपना प्रोफाइल क्रिएट करके वो एक्टिविटी वहाँ पे कर पा रहे हैं। फिर डायरेक्टली वो ओ फाउंडर डॉट नेट पे नहीं जा करके वो डायरेक्टली वहाँ पे जा सकते हैं, वो परमिशन है, फर्स्ट थिंग। सेकंड, जो लो, जिन लोगों ने अपने आईडी को ओ फाउंडर डॉट नेट में एक्टिव किया था, वो सेम आईडी अगर पहले ही दो दिन पहले जब हम लोग स्टार्ट हुआ था, जिन्होंने भी वहाँ पे रजिस्ट्रेशन पेज पे अपना ओ मेल की आईडी या अपना एक्चुअल जीमेल की आईडी <clears throat> जिन लोगों ने रजिस्टर्ड कर दिया था और जिसका सक्सेसफुल होने के बाद लिंक नॉट एक्टिवेट वहाँ पे आ रहा था और दोबारा से जब वो क्रिएट करने के लिए जा रहे हैं, उनका ओमेल क्रिएट नहीं होगा या नहीं हो रहा है एट द मोमेंट अभी।
ये बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम हो रहा है कि सर मेरा वो सेम मेल है, ओ फाउंडर डॉट नेट में मैं लॉगिन कर पा रहा हूँ, पर मैं जब उस ऑप्शन पे जा रहा हूँ तो मेरा वहाँ पे लिंक फेल दे रहा है या वो मेल आईडी वहाँ पे एक्सेप्ट नहीं हो रहा है। मैं अदर मेल को, अल्टरनेट मेल को वहाँ पे डाल रहा हूँ, वो ले ले रहा है, पर जो ओ मेल का आईडी है वहाँ पे दोबारा से चेंज नहीं हो रहा है, वहाँ पे ऑप्शन नहीं दे रहा, वो सेम मेल आईडी वहाँ पे आ रहा है, बट मैं उसको चेंज नहीं कर पा रहा हूँ। इसलिए कि आपने पहले ही से बहुत सारे लोगों ने जो हमारा कस्टमर पोर्टल है, जो हमारा कस्टमर वेबसाइट के लिए दिया गया था, वहाँ पे एक्चुअल जो हम फाउंडर है, वहाँ पे बहुत सारे फाउंडर ने वो रजिस्टर्ड कर दिया था सक्सेसफुली, मतलब कि वहाँ पे, पर उस टाइम पे उनकी आईडी वहाँ पे स्टोर हो चुका है। कुछ डाटा जब वहाँ पे स्टोर हो जाता है, जब तक बैकएंड की तरफ से पूरा फॉर्मेट ठीक नहीं हो जाता, जब तक रिफ्रेश नहीं हो जाता, तो बहुत लोगों को ये दिक्कत होने, मतलब होने वाली है और कुछ लोगों को हो रही है। इसके लिए पैनिक ना हो कि सर मेरा हो नहीं पा रहा है, मुझे वहाँ पे रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, जब मैं वहाँ पे जा रहा हूँ तो जितनी बार ट्राई कर रहा हूँ नहीं हो रहा है। थर्ड थिंग कि जिन लोगों ने ऑलरेडी क्रिएट किया, जब वो फेल दे रहा है या दो मेल आईडी से आपने ट्राई कर दिया, प्लीज तीन चार मेल आईडी से ट्राई ना करें। आप उस कंफ्यूजन में बहुत सारा मेल वहाँ पे एंटर कर दे रहे हैं, पर जो ओ मेल आपका, आपका मेल आईडी के साथ at the rate O mail dot A I जहाँ पे है, वो वही मेल आईडी आपका रह रहा है, वहाँ पे चेंजेस नहीं हो रहा है। दैट मीन्स आप अल्टरनेट मेल आईडी को बार बार चेंज कर रहे हैं। और मैंने कल ही बोला था कि अल्टरनेट मेल आईडी ऑप्शन आपको मिलेगा ओटीपी जाने के लिए, आप वहाँ से किसी भी अल्टरनेट एक्टिव मेल आईडी को आप डाल करके एक्टिव कर सकते हैं। बट जो एक बार रजिस्टर्ड हो जाता है ओ मेल में, वो चेंज नहीं हो रहा है। तो ये एक इंस्ट्रक्शन है सारे लोगों के लिए जिनका नहीं हो पा रहा है, काइंडली प्लीज वेट करें। ऐसा ना हो कि आप चार अल्टरनेट मेल आईडी देने के बाद बाद में कहे कि सर सबसे ट्राई कर लिया, फिर उसके बाद बैक एंड सपोर्ट पे फिर आप डिस्टर्ब करें, फिर किसी लीडर को डिस्टर्ब करें, उसके बाद से आप बोले सर मेरा तो पहले भी ये प्रॉब्लम था, अभी ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो प्रॉब्लम हम खुद से क्रिएट कर रहे हैं। अगर वो चीज नहीं हो पाता है, किसी का रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता है, दैट मीन्स कि सिस्टम आपका मेल को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, क्योंकि पहले से ही वो एक बार एक्सेप्ट कर चुका है। जब डाटा एक बार वो आपका स्टोर हो जाता है और फिर उसी डाटा पे आप बार बार उस पर कंटिन्यूअसली आप दूसरे मेल से एक्टिव कर, क्योंकि हमारा सेकेंडरी मेल आईडी होता है जीमेल, हमारा पहला ओ मेल प्राइमरी है, और प्राइमरी जब एक बार स्टोर हो जाता है आप उसको चेंज नहीं कर पा रहे हो।
तो बहुत लोगों का ओ मेल क्रिएट नहीं हो रहा, रीजन यही है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जिन लोगों का भी ओ मेल क्रिएट हो जा रहा है, जैसे कि तीन चार अकाउंट है, तो काइंडली दूसरे डिवाइस पे भी ट्राई करने की कोशिश करें। एक डिवाइस पे आप तीन चार आईडी को ओपन करके अभी मत कीजिए। एक डिवाइस पे आपने एक पूरा फाइनली कंप्लीट जब तक ना हो जाए तब तक उस डिवाइस में आप दूसरा एक्टिवेट अभी मत कीजिए, क्योंकि कुछ ऐसे स्टोरेज आपके वहाँ पे इंस्टॉल हो जाता है जहाँ पे वो आपको डिलीट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अभी हमारा वहाँ पे जो एक्चुअली चेंजेस मोड का जो ऑप्शन है वहाँ पे नहीं आया है। जैसे कि अगर हम कुछ चेंज करना चाहते हैं, अगर हम अपना पासवर्ड या किसी तरह से कुछ चेंज करना चाहते हैं, तो अभी वो कंप्लीटली वो ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है। तो जो भी लोग वहाँ पे लॉगिन कर रहे हैं, ये एक इंस्ट्रक्शन है, क्योंकि within a four five days के अंदर जितने भी फाउंडर्स हैं वो सबको एक्सेस मिल जाएगा और वो सारे लोग वहाँ पे स्क्रीन पे दिखेगा सबको। ऑलमोस्ट अभी बहुत सारे लोगों को वो नहीं दिख रहा है, जिसकी वजह से पैनिक हो रहे हैं सर दूसरे का ऑलरेडी हो रहा है, मेरे को तो आ भी नहीं रहा है। आपके एक्टिविटी के ऊपर वो, जैसे हमारा तीन आईडी है, अगर हम एक आईडी पे एक्टिव हमें बार बार उसको ओपन कर रहा था, उस पर सारी चीजों को चेक कर रहा था, दैट मीन्स कि उस पर दिखेगा आपको। जो दो आईडी में नहीं देख रहा था उस पर भी आएगा, मगर कुछ टाइम के बाद आएगा। और ये ऐश का इंस्ट्रक्शन था, ये मेरा नहीं है, ये ऑलरेडी ऐश ने पहले बोला, आपकी एक्टिविटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि जिन लोगों को भी वहाँ पे ओबीएस दिखेगा उसके एक्टिविटी और उन लोगों के ऊपर ही, मतलब जो प्रोसेस है उनको दिखेगा, डेफिनेटली उनको जल्दी आएगा। तो इसीलिए कहा जा रहा था जो आपका एफर्ट है, जो आप काम कर रहे हो कहीं पर भी ऑन पैसिव से जो कुछ पोस्ट कर रहे हो या कुछ भी एक्टिविटी है, वो आपका बहुत वैल्यूबल है, क्योंकि आपको उसमें कुछ ना कुछ पॉइंट वॉल्यूम जनरेट होने वाला है। और ये अभी आपको नहीं दिख रहा है, जिनको भी वहाँ पे एक्टिवेट या लॉगिन किए हैं उनको वहाँ पे आ, कुछ समथिंग टेन पॉइंट्स या जो भी है वहाँ पे दिख रहा है, वो सबको दिखेगा। पर ये एक बेसिक चीज़ है कि अभी वहाँ पे स्टार्टअप है, अभी आने वाला टाइम में अभी हमारा जो ट्रैफिक है वो उस पर इंक्लूड नहीं है, क्योंकि अभी हमारा ट्रैफिक उस पर इंक्लूड होने वाला है, जो हमारा फीफा ट्रैफिक है, या हम जितने भी लोग अभी वहाँ पे इन्वॉल्व होने वाले हैं ओ मेल के अंदर, क्योंकि डेली बेसिस में ट्वेंटी थाउजेंड नहीं बल्कि forty fifty thousand plus click हो रहे हैं सिर्फ ओ मेल पे।
भले से उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है मगर वहाँ पे क्लिक हो रहा है। तो that means आप इमेजिन करो अगर per day thirty forty fifty thousand per day click हो रहा है सिर्फ़ रजिस्ट्रेशन करने के लिए, that means हम एक महीने के अंदर कितना ह्यूज ट्रैफ़िक वहाँ पे आने वाला है। और अभी ये आपका कोई एफर्ट है ही नहीं, ये तो जस्ट खाली कंपनी का एक जो कैंपेनिंग है जिसके वजह से जो अनाउंसमेंट है कि हम आ रहे हैं, this are the ओमेल, उसके बिहाफ में ये क्लिक हो रहा है। अभी आप लोगों ने तो किसी को शेयर किया ही नहीं है। तो आप सोचो कि जब ये लिंक आपको शेयर होगा, जब आप उन चीजों को आ, किसी को डिलीवर कर रहे हो या किसी को फ्रेंड सर्कल में ग्रुप वाइज जब आप एड ऑन कर रहे हो, तो कितने सारा ट्रैफ़िक आपको वहाँ ऐड होने वाला है आपके बिहाफ में, और ये वो आपका एक्चुअल जो है सोर्स ऑफ़ वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है वहाँ पे। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर किसी का इससे रिलेटेड किसी का क्वेश्चन हो तो five ten minute Rohit sir, it's a request की ले ले, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों को एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है, अदर प्लेटफॉर्म पे वो नहीं एक्सप्लेन कर पाते या कुछ भी। सॉरी uh, आप लोग का मैं बार बार कह रहा हूँ कि आप लोग का कुछ अलग टॉपिक था, पर कुछ ये इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मैंने आपको मैसेज भेजा था।
No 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 issue sir, no issue, no issue Musharraf sir, ये भी ज़रूरी है टॉपिक जो आज का है। आपने आ, मैं बहुत बहुत thanks करता हूँ कि आपने मेरे को मैसेज किया स्पेशली और आया और आपने टाइम दिया। एंड ये चीज़ मैंने भी फील करी है क्योंकि मेरी मैक्सिमम आईडी सारी लॉगिन होगी जिन।